हेलो फ्रेंड्स, आपको आपके अपने चैनल Gurukul Vedic academy में आपका स्वागत है। जैसा कि हमने मैथ की सीरीज़ स्टार्ट की हुई है, जैसे कि हमने अपने प्रीवियस क्लासेस में रेशियो एंड प्रोपोर्शन का सारे कंसेप्ट कर लिए हैं और अब हम सेकंड चैप्टर जैसे partnership का भी स्टार्ट कर चुके हैं और इसकी पहले पार्ट की वीडियो कल अपलोड कर दी थी। आज हम सेकंड पार्ट में देखेंगे जीरो टू हीरो कंसेप्ट के साथ। ठीक है फ्रेंड, जैसे कि आपको पता है सभी एग्जाम में आते हैं और ये सभी एग्जाम के लिए है, SSC से रिलेटेड जितने भी एग्जाम हो या स्टेट गवर्नमेंट एग्जाम हो फ्रेंड। तो फ्रेंड ज़्यादा देर ना करते हुए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो फ्रेंड हमारा फर्स्ट प्रश्न है, ग्यारह हज़ार दो सौ पचास की राशि ए बी सी में इस प्रकार बांटा गया कि ए का हिस्सा बी तथा सी के कुल हिस्से का एक बटा दो तथा बी का हिस्सा ए तथा सी के कुल हिस्से का एक बटे चार हो तो ज्ञात करें ए का हिस्सा बी से कितना हिस्से में अधिक है। तो फ्रेंड ये रहा क्वेश्चन, जिसमें सीधी सी बात है फ्रेंड, जो ग्यारह हज़ार दो सौ पचास की राशि है ए बी सी में बांट दिया गया है, यानी जो ए अकेले का हिस्सा जो होगा बी सी के बी सी के जोड़ने, बी सी को जो हम जोड़ देंगे उनके हिस्सों का तो एक बटा दो होगा, तथा बी का हिस्सा जो होगा वो ए और सी, जैसे कि इसकी इक्वेशन बन जाएगी, ए का हिस्सा एक बटा दो किसके, बी और सी, इसको जोड़ने के बाद जो है ना, ठीक है फ्रेंड। और बी का हिस्सा जो होगा वो होगा अपना ए और सी को जोड़ने पर उसका एक बटा चार, यानी एक बटा चार हम कर देंगे तो बराबर आ जाएगा। तो फ्रेंड देखिए बहुत ही शानदार प्रश्न है और थोड़ा कंफ्यूजिंग है। आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे कि आपको आगे मैं बताता हूँ। जैसे आपको देखिए, जैसे कि क्वेश्चन में कहा गया है तो ए का हिस्सा कितना फ्रेंड था, एक बटे दो बी प्लस सी, यानी इन दोनों को जोड़ने पर, और बी का हिस्सा था एक बटे चार ए और सी को जोड़ने पर। तो फ्रेंड देखिए इन दोनों में ए का और बी का जो है ये अलग अलग आ रहा है फ्रेंड, जैसे सी कॉमन आ रहा है सब में, इन दोनों में, दोनों ही क्वेश्चन में सी कॉमन है बस एक, बाकी सब अलग अलग है। तो फ्रेंड आपको जैसे आपको पता है ये जो ये चीज़ है, मतलब बटे वाली चीज़ जो मतलब सामने वाली चीज़ होती है बटे में आ जाती है, तो क्या हो जाएगा, ए बटे बी प्लस सी हो जाएगा, ऐसे लिख सकते हैं ना हम। और बी को ए बटे सी और एक बटे चार के बराबर हम लिख सकते हैं। ये पता होगा जैसे आपको बताया, और इस सामने वाली बराबर होती है एक दूसरे के, ये भी आपको हम बता चुके हैं प्रीवियस क्लास में। तो फ्रेंड चलिए लिख लेते हैं हम। ए की वैल्यू कितनी हो गई थी हमारे पास? एक, और बी प्लस सी की वैल्यू हो गई थी दो, ठीक है, बटे में था ऐसे, और बी की वैल्यू ए प्लस बटे सी इक्वल टू बटे चार ये हो गई थी, यानी ये दोनों के बराबर आ गई फ्रेंड। तो फ्रेंड एक चीज़ ध्यान रखने वाली है, देखिए अगर हम लिख लें ऐसे ए बराबर एक और बी बराबर एक, कोई सामने वाली बराबर है, देखिए इसके बराबर ये है, इसके बराबर ये है, तो ऐसे हम लिख लें। अगर हम यहाँ पर इस इक्वेशन में, फर्स्ट वाली इक्वेशन में बी की वैल्यू अगर वन पुट करें तो सी की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, यानी सी की वैल्यू क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। अगर उसी तरह हम इसमें ए की वैल्यू जो वन है इस इक्वेशन में अगर हम डालते हैं ए की वैल्यू वन तो सी की वैल्यू हमारे पास थ्री आ जाएगा। यानी देखिए सी की वैल्यू वेरी कर रही है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए, वेरी नहीं करना है, एक जैसी ही वैल्यू होनी चाहिए थी। तो फ्रेंड इस टाइप के क्वेश्चन के लिए हम क्या करते हैं, तो इसको हम ए बटे बी प्लस सी जो था एक बटे दो, और दूसरा इधर लिख लेता हूँ मैं बी बटे A plus C equal to एक बटे चार था। इस टाइप के प्रश्न में क्या बोलते हैं, क्या करते हैं कि हम इनको बराबर कर लेते हैं। जैसे कि इसको हम मल्टीप्लाई करते हैं पाँच के साथ ऊपर और नीचे, मल्टीप्लाई जैसे सेम ही संख्या के साथ ऊपर या नीचे किया जाता है क्योंकि वो कट सकता है तो वैल्यू सेम रह जाती है, इसीलिए किया जाता है सेम ही संख्या के साथ ऊपर और नीचे। यहाँ पर हम थ्री कर लेंगे, थ्री से मल्टीप्लाई क्यों करेंगे फ्रेंड ये बताता हूँ कि क्यों सी की वैल्यू हमारे पास अलग अलग आई थी, सी की वैल्यू सेम निकालने के लिए करेंगे, ठीक है। अगर हम सोल्व कर, जैसे इसकी जगह पर हम कोई और संख्या भी ले सकते थे लेकिन सी की वैल्यू सेम आ, आ सकती है, लेकिन हमारे पास सबसे पहले ए पर आसान पड़ रहा है इसलिए हम पाँच ले लिए और तीन ले लिए। यहाँ हम करते हैं तो एक वैल्यू हमारे पास पाँच आ गई और बी प्लस सी की वैल्यू हमारे पास दस आ जाएगी, गुना कर दीजिएगा तो दस आ जाएगा। इसी तरह यहाँ पर बी की वैल्यू थ्री आ जाएगा और यहाँ पर ए प्लस ए की वैल्यू जो है ए प्लस सी की वैल्यू कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा फ्रेंड, ये आ गई। अगर फ्रेंड देखिए ए की वैल्यू यहाँ पर हम लिख देता हूँ A plus C equal to B. अगर देखिए फ्रेंड ये पाँच है जो, अगर मैं यहाँ पर डालता हूँ ए पर तो हमारे पास अगर यहाँ से निकाल पाँच माइनस कर दूँ तो सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सेवन आ जाएगी ना। उसी तरह ये बी की वैल्यू अगर मैं यहाँ डालता हूँ तो सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सेवन आ जाएगी। देखिए सी की वैल्यू इसमें भी सेवन आ गई, इसमें भी सेवन आ गई, बस ए की वैल्यू जो है वो अलग अलग, ए और ए की वैल्यू अलग आई है, बी की अलग आई है, सी की वैल्यू सेम आई है, क्योंकि हमारे पास सी ही कॉमन है तो सी की वैल्यू ही सेम लानी थी। तो फ्रेंड चलिए हमारे पास पता लग गया है ना कि कौन कौन सी वैल्यू आ गई। ए की वैल्यू कितनी आई थी फ्रेंड हमारे पास, पाँच आ गई, बी की वैल्यू हमारे पास थ्री आ गई और सी की वैल्यू सेवन आ गई। ये सब रेशो में था, एक्स लिख लेते हैं, यहाँ पर भी एक्स लिख लेते हैं, यहाँ भी एक्स लिख लेते हैं। अब प्लस कर दीजिए। अब देखिए क्वेश्चन क्या था, ए बी और सी तीनों का जो था वो ग्यारह हज़ार सात सौ पचास नहीं ग्यारह हज़ार दो सौ पचास रुपये को इन तीनों में विभाजित किया जाता है। तो प्लस करेंगे तभी ना आएगा फ्रेंड इन दोनों का। यहाँ पर लिख लेता हूँ फ्रेंड मैं ए बी सी। ए की वैल्यू हमारे पास पाँच आ गई थी, यहाँ तीन आ गई, यहाँ सात आ गया, प्लस कर लेते हैं इसको तो आठ एक्स इक्वल टू देखिए ग्यारह हज़ार दो सौ पचास के बराबर आ गया। तब इसको हम सोल्व आउट कर लेंगे फ्रेंड। जब इसको सोल्व करेंगे तो एक्स को निकालेंगे, जब आठ आठ से डिवाइड सॉरी प्लस करेंगे पाँच तीन आठ आठ सात पंद्रह आएगा, पंद्रह एक्स आएगा यहाँ पर। जब इसको हम सोल्व करेंगे तो एक्स की वैल्यू फ्रेंड हमारे पास कितना आ जाएगा फ्रेंड, तो एक्स की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी सात सौ पचास रुपये। ये आ गया। अब देखिए फ्रेंड हमारे पास एक्स की वैल्यू निकल गया। अब हमसे पूछा क्या गया है, ए का हिस्सा बी से कितना अधिक होगा। जैसे कि आपको पता है बी की वैल्यू थ्री है और ए का पाँच है, तो दोनों का अंतर कर लीजिए। जैसे मैं लिखता हूँ आपको कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं आप लोग, तो यहाँ लेता हूँ ए का वैल्यू पाँच है और इसका थ्री है, इन दोनों को डिफरेंस निकाल लीजिए क्योंकि अधिक पूछा है तो माइनस होता है, क्योंकि क्या पूछा है ए का हिस्सा बी से कितना अधिक है, तो अधिक का मतलब क्या होगा माइनस होगा। तो यहाँ टू आ गया, टू एक्स आ गया, और टू एक्स को एक्स की वैल्यू डालकर यहाँ पर साढ़े सात से गुना कर लीजिए, साढ़े सात सौ जो हमारा आया था एक्स की वैल्यू डाले गुना कर लीजिए तो आएगा पंद्रह सौ। ये फ्रेंड हमारा आंसर है जो कि बी ऑप्शन हमारा है। ठीक है फ्रेंड, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट फ्रेंड फ्रेंड जो नेक्स्ट है हमारा, ए ने एक व्यापार की शुरुआत इक्कीस हज़ार की पूंजी निवेश की तथा कुछ समय बाद बी छत्तीस हज़ार निवेश कर उस व्यापार में शामिल हो गया। यदि प्रत्येक का समान लाभ प्राप्त हुआ हो तो ज्ञात करें बी कितने समय बाद व्यापार में शामिल हुआ। फ्रेंड इसके जैसा प्रश्न हम कल ले चुके थे अपने प्रीवियस जो पार्ट वन में, उसमें इस टाइप का क्वेश्चन था। आप खुद से वीडियो पॉज करके सॉल्व करिए, बहुत ईजी है। यहाँ लिख लेता हूँ मैं ए और बी ऐसे लिख लेते हैं ना। ए के कितने था, इक्कीस हज़ार रुपये है और बी का छत्तीस हज़ार है। कितने समय बाद पूछा है, ठीक है फ्रेंड। तो पता है कि कोई भी इन्वेस्टमेंट होती है मिनिमम जो नहीं दी होती है तो हम लेते हैं एक बारह महीने के लिए इन्वेस्टमेंट, यानी एक साल के लिए होता है, बारह महीने के लिए, इसका हमको पता नहीं है, ठीक है। और देखिए यदि प्रत्येक का समान लाभ, यहाँ लिखा है समान लाभ प्राप्त होता है, समान लाभ का मतलब इसके इसके जितना रेशो होगा इसको भी उतना ही मिलेगा, तो एक एक रेशो का हो गया, एक बटे एक लिख लेंगे, क्यों कि ये दोनों समान है। तो अब देखिए यहाँ छत्तीस हज़ार था तो तीन जीरो से तीन जीरो कट जाएगा। यहाँ पर देखिए बारह का टेबल से काट देंगे इसको, बारह तीन छत्तीस, और फिर इसको यहाँ काट देंगे सात, यानी सात एक्स आ गया।
मतलब एक्स यहाँ पर नहीं लेते एक्स हम, सेवन, सेवन आ गया यहाँ पर फ्रेंड हमारा बटे एक, तो नहीं यहाँ पर हम लिख लेंगे एक्स इधर बटे नीचे। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई सेवन, यानी बी ने, बी जो था वो सेवन मंथ तक इन्वेस्टमेंट किया। तो पूछा हमसे बाद में पूछा कि कितने अगले जो बी है सेवन मंथ तक इन्वेस्ट किया है तो कितने महीने बाद किया होगा, बारह में से सात घटा देंगे तो पाँच आएगा, तो हमारा आंसर हो जाएगा पाँच, क्योंकि कितने समय बाद यानी पाँच महीने बाद किया तभी सात महीने के लिए इन्वेस्ट किया। ठीक है फ्रेंड, चलिए हम अपना थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड प्रश्न हमारा क्या है, इसमें है ए तथा बी क्रमश एक लाख पचासी हज़ार, दो लाख पच्चीस हज़ार की पूंजी निवेश करके एक व्यापार को शुरू किया। बी ने नौ हज़ार का लाभ प्राप्त किया, तो ज्ञात करें कुल लाभ कितना होगा, कुल प्रॉफिट बताना है, कुल लाभ कितना होगा। जैसे कि इन्होंने कहा है ए का कितना था एक लाख पचासी हज़ार लिख लेते हैं यहाँ पर, बी का दो लाख पच्चीस हज़ार लिख लेते हैं फ्रेंड, दोस्त लिख लिए। अब देखिए आपको जैसे पता है एक साल के लिए इन्वेस्ट किया तो दोनों एक साल के लिए हो जाएगा, तो ये तो देखिए अगर सेम ईयर के लिए इन्वेस्ट किए हैं दोनों सेम हो जाएगा, तो देखिए इसका तो कट जाएगा ना, बारह से बारह कट जाएगा, तो लिखने की जरूरत भी नहीं थी। अगर आपको लिखना है तो लिख लीजिए, नहीं तो इसकी कोई नीड, नीड नहीं थी। अब देखिए ये बच्चा हमारे पास इसको रेशो बना लेते हैं, दो जीरो से दो जीरो काट दिए, पाँच के टेबल पे काटिए, पाँच तिया पंद्रह, इसमें तीन, तीन आ गया, सात पचास पैंतीस सैंतीस आ जाएगा। यहाँ पर कीजिए पाँच चौका बीस, पाँच चौका पच्चीस, पच्चीस, यानी कितना आ गया सैंतालीस, सॉरी सैंतीस, इरेज करता हूँ मैं, ए का ए और बी का रेशो आ जाएगा सैंतीस रेशो पैंतालीस। अब देखिए क्या बोला, बी का नौ हज़ार पे, बी को नौ हज़ार पे हुआ है, हमारे पास, हमारे पास बी का दिया हुआ है, तो हम बी का नौ हज़ार बराबर रख लेंगे पैंतालीस के। क्यों रखे हैं आपको बता देता हूँ मैं, क्योंकि बी का हमारे पास दिया है, ये हमारे पास रेशो में है, रेशो मतलब बनाए हैं तो एक्स आ गया, तो पैंतालीस दूना नब्बे होता है, यानी दो सौ रुपये, एक्स की वैल्यू दो सौ आ गई, तो इसीलिए हम सैंतीस को अब दो सौ गुना कर देंगे, सात दूनी चौदह, हासिल आए एक, तीन दूनी छः, एक सात चौहत्तर आ गया, और दो जीरो हमारे पास था, यहाँ दो जीरो लगाते हैं चौहत्तर सौ, यानी ए का चौहत्तर सौ हो गया, बी का नौ हज़ार हो गया। तब दोनों को क्योंकि टोटल पूछा है हमसे, तो चौहत्तर सौ प्लस नौ हज़ार कर दिए, तो चार, यहाँ पर नौ सात सोलह, सोलह हज़ार चार सौ हमारा आंसर हुआ फ्रेंड। आई होप आपको समझ आ रहा होगा फ्रेंड, बहुत ही आराम से समझा रहा हूँ और बहुत ही शानदार क्वेश्चन है ये, एग्जाम में आए हुए हैं। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट देखते हैं हम।
ए ने चालीस हज़ार की पूंजी निवेश करके एक वर्कशॉप शुरू की, उसके प्रत्येक वर्ष दस हज़ार अतिरिक्त निवेश किए, ठीक है। दो वर्ष बाद उसके भाई बी पचासी हज़ार निवेश कर व्यापार में शामिल हो गया। बी ने कोई अतिरिक्त निवेश नहीं की। वर्कशॉप की शुरुआत चार वर्ष बाद एक लाख पंचानवे हज़ार की कुल लाभ ए का हिस्सा क्या होगा? तो फ्रेंड देखिए, ये बहुत ही शानदार, बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है। ये प्रीवियस ईयर में आया हुआ, पिछले साल ही प्रश्न आया था ये, और बहुत ही इसका शानदार कंसेप्ट है। इसको आप आराम से समझिए, ध्यान से समझिए, ठीक है। तो देखिए क्या बोला है, ए ने चालीस हज़ार रुपये इन्वेस्ट किया। जब उसने शुरू किया इन्वेस्टमेंट की जब, तो वो चालीस हज़ार ही निवेश किया उसने, लेकिन क्या बोल रहा है, दस हज़ार, दस हज़ार जो है वो अगले साल बढ़ा के करता है, यानी अगले साल दस हज़ार जोड़ दीजिए, अगले साल कितना निवेश करेगा, पचास हज़ार। फिर अगले साल दस हज़ार बढ़ाइए तो साठ हज़ार, फिर चौथे साल उसने निवेश किया दस हज़ार और जोड़कर सत्तर हज़ार। इस तरह चार साल उसने अपने बढ़ा बढ़ा कर एक्स्ट्रा में किया। लेकिन बी देखिए दो साल बाद, यानी बी चार साल तो टोटल इन्वेस्टमेंट कितने टाइम के लिए था, चार साल बाद था, चार साल के लिए था। लेकिन बी जब ज्वाइन करता है तो दो साल गुजर गया होता है, तो या यानी कितने सालों के लिए इन्वेस्ट करेगा बी, सिर्फ दो साल के लिए करेगा। लेकिन उसीलिए बी ने दो साल के लिए चार पचासी हज़ार इन्वेस्ट किया, लेकिन उसने कोई एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट नहीं की, यानी पचासी हज़ार उसका हर साल पचासी हज़ार पचासी हज़ार इन्वेस्टमेंट रहा। तो हम ए का निकाल लेते हैं, जैसे आपको पता लग गया। अब ए का चालीस हज़ार फर्स्ट ईयर चालीस हज़ार इन्वेस्ट था, सेकेंड ईयर उसका पचास हज़ार हो गया, थर्ड ईयर उसका साठ हज़ार हो गया, फोर्थ ईयर उसका सत्तर हज़ार इन्वेस्टमेंट हो गया फ्रेंड। ये अब चारों को चारों साल का उसका इन्वेस्टमेंट टोटल कितना है जोड़ लीजिए, चार छः, क्यों देखिए जीरो जीरो सेम है सब में, चलिए आप इसके जो यूनिट्स है उनके जोड़ लीजिए, देखिए चार छः दस, दस पाँच पंद्रह, पंद्रह सात बाईस, यानी दो लाख बाईस हज़ार रुपये उसने इन्वेस्ट किए ए ने। तो आप लिख लीजिए ए का यहाँ पर कितना होगा टोटल इन्वेस्टमेंट चार साल के लिए दो लाख बीस हज़ार इन्वेस्टमेंट हो गया। बी का कितना है, पचासी हज़ार है पहले साल, और सेकंड साल भी पचासी हज़ार होगा, तो सीधा आपको दो सौ गुना कर देता हूँ मैं, क्योंकि सेम है इसलिए, चाहे ऐड कर लीजिए चाहे गुना भी कर दीजिए तभी हो जाएगा। देखिए पाँच दूनी दस कैरी ऑन, पाँच दूनी सोलह, सोलह एक सत्रह, यानी सेवेंटीन, यानी कितना हुआ एक लाख सत्तर हज़ार रुपये बी ने इन्वेस्ट किया। अब इसको रेशो बना लीजिए फ्रेंड, जब इसको हम रेशो में कन्वर्ट करेंगे तो देखिए जी चार जीरो यहाँ भी है, चार जीरो यहाँ भी, चार जीरो से चार जीरो कट जाएगा, हमारे पास बाईस और सत्रह का रेशो आ जाएगा। तो यहाँ हम लिख लेता हूँ ए बी बाईस और सत्रह आ गया हमारे पास रेशो। तब देखिए फ्रेंड क्या बोला है, जो बोला है कि टोटल जो एक लाख पंचानवे हज़ार कुल लाभ, जो टोटल प्रॉफिट हुआ है दो चारों चार सालों में, वो एक लाख पचासी हज़ार हुआ है, पचास सॉरी पंचानवे हज़ार हुआ है, एक लाख पंचानवे हज़ार। अब इनको आप जोड़ दीजिए, क्योंकि टोटल तो यही है, इनका जो रेशो है, टोटल टोटल रेशो हम निकालेंगे टोटल प्रॉफिट के लिए, तो कितना हो गया नौ, ये कितना हो गया तीन, उनतालीस हो गया। उनतालीस एक्स इक्वल टू रख लीजिए एक लाख पंचानवे हज़ार। जब इसको सोल्व आउट कीजिए आप, जब सोल्व कीजिएगा तो आपका कितना आएगा, यहाँ पर लिख देता हूँ मैं साफ साफ, उनतालीस एक्स इक्वल टू एक लाख पंचानवे हज़ार। जब इसको हम सोल्व करेंगे तो हमारा आएगा, तो हमारा आएगा फ्रेंड उनतालीस से इस काटिएगा, पाँच पर कटेगा ये पाँच हज़ार। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, पाँच हज़ार आ गई। अब देखिए हमारे पास पूछा क्या है कि ए का कितना हिस्सा होगा, तो ए का कितना रेशो था, बाईस एक्स था, तो बाईस लिखकर एक्स की वैल्यू डाल देंगे यहाँ पर पाँच हज़ार। अब इसको गुना कर दीजिए तो आपके पास आ जाएगा पाँच दस, दस के ग्यारह, ग्यारह, और इस पर तीन जीरो लगा दीजिए, चार जीरो हो जाएगा इसका पाँच दूनी दस, यानी एक लाख दस हज़ार रुपया ए का आंसर होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन कौन सा हमारा, B option is correct answer होगा हमारा फ्रेंड। चलिए हम अपना देखते हैं जो हमारा लास्ट और आ, कौन सा क्वेश्चन है फ्रेंड, देख लेते हैं। तो हमारा लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड, ये भी बहुत ज़बरदस्त प्रश्न है। देखिए ये CGL मेंस का क्वेश्चन फ्रेंड हम लिए हैं, CGL मेंस में आया हुआ है। देखिए क्या है, दो व्यक्ति ने एक व्यापार शुरुआत में एक लाख पच्चीस हज़ार और दूसरे ने पचासी हज़ार की पूंजी निवेश की। साझेदारी के शर्त ये थी कि साठ परसेंट जो लाभ होगा, जो पहला जो साठ परसेंट लाभ, लाभ का जो टोटल कुल लाभ का, यानी जितना लाभ होगा उसका साठ परसेंट कह रहा है लोग कि वो समान रूप से, जैसे मान लीजिए कि साठ सौ रुपया है, सौ रुपये में से साठ रुपया जो होगा वो तीस तीस रुपये बांट लेंगे, यानी समान रूप से जो सिक्सटी परसेंट जो लाभ होगा वो समान रूप से बांट लेंगे। जो शेष यानी चालीस परसेंट बचेगा उसको हम जितना पूंजी निवेश किए होंगे, जितना ए ने किया उतना, जितना बी ने किया, उसके जितना रेशो निकालने के बाद जो पूंजी होगा वो बांटेगा लोग। ठीक है फ्रेंड, यदि एक साझेदार को दूसरे से तीन सौ अधिक मिलता है तो ज्ञात करें कुल लाभ कितना होगा। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर लिख लेता हूँ मैं ए बी, इसका एक लाख पच्चीस हज़ार, इसका बी पचासी हज़ार, देखिए जीरो से जीरो काट देते हैं। अब इसका फाइव के टेबल पे काटिए, कितना आएगा, पाँच सौ दस, पाँच सौ पच्चीस, पच्चीस, यानी पच्चीस पे जाएगा, ये जाएगा सेवनटीन पर, यानी पच्चीस और सत्रह अब ये नहीं कटेगा तो ए और बी का रेशो कितना आ गया, यहाँ लिखता हूँ मैं ए बी, ए का रेशो आ गया पच्चीस और बी का रेशो आ गया सेवनटीन। अब देखिए फ्रेंड क्या बोला है, बोला है कि जो निवेश के जब जो चालीस परसेंट बचा है उसका जितना निवेश करेंगे उसके आधार पे बांटेगा लोग, जितना बचेगा उसका प्रॉफिट इनके निवेश के अनुसार बांटा जाएगा, यानी इन्वेस्टमेंट के अनुसार, ठीक है। लेकिन देखो क्या कह रहा है कि ये जो एक है, यानी ये है, यहाँ पर ये होगा, ए एक को दूसरे से, यहाँ पर एक को साझेदारी दूसरे से तीन सौ अधिक मिला, यानी पहले को दूसरे से तीन सौ अधिक मिला। देखिए अधिक मिलने का मतलब हुआ कि पहले को ज़्यादा मिला है बी के मुकाबले, दूसरे के मुकाबले, तो ज़्यादा मतलब क्या हुआ, माइनस करेंगे तो पता निकलेगा, हमें पता लगेगा ना कितना आया। तो यहाँ माइनस करेंगे तो हमारा आएगा आठ एक्स इक्वल टू तीन सौ के बराबर रख देंगे। क्यों रखेंगे, क्योंकि तीन सौ ज़्यादा मिला है, तो हम यहाँ पर तीन सौ के बराबर रख देंगे, ठीक है फ्रेंड। अब इसको एक्स की वैल्यू निकाल लीजिए, ये आ गया एक्स बटे तीन सौ बटे आठ, यानी जिसको दो टेबल पर काट दीजिए कितना आएगा, डेढ़ सौ बटे चार आएगा। फिर इसको दो को टेबल पर काट दीजिए, पचहत्तर बटे दो आ जाएगा, यानी एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पचहत्तर बटे दो आ जाएगी। तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर एक्स की वैल्यू पचहत्तर बटे दो। अब जैसे कि फ्रेंड आपको पता है ए और बी का कितना रेशो था, सत्रह रेशो सॉरी पच्चीस रेशो सत्रह था। अब देखिए टोटल लाभ कितना होगा, इन दोनों को प्लस करने के बाद पता लगेगा ना टोटल लाभ कितना होगा। तो इन दोनों का प्लस कीजिए कितना आएगा, फोर्टी टू आ जाएगा प्लस करने पर, ठीक है। ए और बी को जब हम प्लस करेंगे टोटल लाभ निकालना है तो ए और बी को प्लस करेंगे तो कितना आएगा, फोर्टी टू आ गया। तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर सीधा कि ए प्लस बी कितना आ गया, फोर्टी टू आ गया, यानी फोर्टी टू एक्स आ गया, ठीक है। आ, हमारे पास एक्स की वैल्यू कितनी थी, पचहत्तर बटे दो थी, तो बयालीस गुना पचहत्तर बटे दो दो कर देते हैं, तो यह काट लीजिए, इक्कीस से आएगा। अब इक्कीस को पचहत्तर से गुना कर दीजिए, पचहत्तर एक पचहत्तर और ये डेढ़ सौ नहीं आ रहा है पूरा, यहाँ ले लेता हूँ मैं, इक्कीस गुना पचहत्तर करता हूँ यहाँ पर, देखिए पाँच दस सात चौदह पचहत्तर, यानी पंद्रह सौ पचहत्तर आ गया हमारे पास। गुना करने पर इक्कीस और पचहत्तर गुना करेंगे तो हमारे पास पंद्रह पचहत्तर आ गया फ्रेंड, ठीक है। अब देखिए पंद्रह पचहत्तर जो आया हमारा, अब इसको चालीस परसेंट के बराबर रख लीजिए, क्योंकि चालीस परसेंट जो है वही बांटेगा लोग ना, क्योंकि किसके बराबर मतलब टोटल लाभ निकला। टोटल हमारे पास जो देखिए साठ परसेंट तो बराबर में बांट लिया, लेकिन बचा कितना, चालीस परसेंट, तो चालीस परसेंट निकाल लीजिए इसका, तो कितना होगा, देखिए देखिए तो आ गया, यहाँ पर गुना कर दीजिए, इधर एक्स निकाल लीजिए यहाँ लिख कर, तो हो जाएगा पंद्रह पचहत्तर, जीरो से जीरो काट देते हैं, यहाँ पर जीरो था काट दिए, यहाँ जी के जीरो लग जाएगा, दस चल जाएगा उधर, चार चार नीचे आ जाएगा। अब इसको सोल्व आउट कीजिए तो कितना आएगा, देखिए इसको कीजिएगा तो आपका आएगा तो चार तिया बारह आ जाएगा, तीन का तीन बच जाएगा, तीन और सात नौ का छत्तीस, छत्तीस एक आ गया, फिर चार तिया बारह, चार तिया बारह, फिर तीन, सात चौका अट्ठाईस, दो, पाँच चौका बीस। हमारे पास ये आएगा three nine three seven point five, three nine three seven point five zero हमारा बी ऑप्शन आएगा फ्रेंड। ये रहा हमारा आंसर बी, तीन हज़ार नौ सौ सैंतीस पॉइंट पचास पैसे कुल लाभ होगा दोनों का। तो आई होप फ्रेंड बहुत ही अच्छे क्वेश्चन थे, आप समझे होंगे। अगर आपको नहीं समझ आया होगा तो प्लीज़ आप वीडियो को रिपीट करें और देखें, क्योंकि मैंने बहुत ही आसानी से और बहुत ही आराम से समझाया है। और आपने अगर प्रीवियस क्लास की वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ प्लेलिस्ट में जाकर उसको भी देखें, रेशियो एंड प्रोपोर्शन भी डाल दिया उसको भी देखें। और आपको पता है कि किसी भी एग्जाम में करंट अफेयर का भी मुख्य, बहुत ही मुख्य रोल होता है, तो आप करंट अफेयर्स भी देखें। और तो फ्रेंड आपके लिए एक क्वेश्चन भी हमारे पास है जो कल वाली क्लास से ही, ही आपका रिलेटेड है। जैसे कि कल वाली क्लास में इस टाइप का क्वेश्चन हम करवा चुके हैं आपको, आप देख लीजिए इस टाइप का प्रश्न हम कल वाली क्लास में करा चुके हैं, जो एक्स वाई का व्यापार का जो रेशो दिया हुआ पाँच छः में और उनके इन्वेस्टमेंट दे रखी है कि आठ महीने के लिए एक्शन किया और तो बताना है कि वाई की पूंजी कितने समय के लिए निवेश किया है, तो ये बताना है। तो आपके पास ये दिया हुआ है, आप सोल्व आउट करके आंसर बताइए। कल वाली क्लास से रिलेटेड है, आप कल वाली वीडियो देखकर हेल्प ले सकते हैं करने के लिए। इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, बाकी हम कल आपको कल वाली क्लास में इसको हम करवा देंगे आपको। ओके थैंक्स फ्रेंड, वीडियो को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करें। Okay thanks friend.